एक समय बनार्स के अंदर कासी के अंदर एक दामदर नाम के बहुत बड़े विपारी रहा करते थे बिजनिसमेन उनका अपना एक पोट था समुद्री जहाज था और उसके साथ वो विपार करने के लिए समुद्र मारग से दूसरी स्टेटों में जाया करते थे उसके साथ और भी उसी सहर के आसपास के काफी अन्य बनिये लोग भी साथ जाते थे उसके जहाज में किराए पर और अपना सौदा लाया करते थे शेठ जी बाहर गए हुए थे और पीछे से उनकी धर्म पत्नी जिसका नाम धर्म वती था वो बहुत धार्मिक थी सेठ दामोदर भी बहुत नेक आदमी थे बगती बहुत विश्वास करते थे प्रमाकवान और हमारे हिंदु समाज के अंदर राम और किरसन गनेश और इन भगवानों से उपर कोई हमारा इष्ट नहीं था और ये सभी किरियाएं हम किया करते थे जो वो कर रहे थे जो हम करते हैं वैसी हो किया करते से उसमें प्रमात्मान के बहुत से सऩगे थे और बहुत दुख दूर हो गये थे एक तिन ऐसे ही उस सेट की पतनी दरमवती के पास एक बहन गई उसके पास के बहन हमारे गर पर सत संग है आप आ जाओ तो उसने सोचा चल वे रिए वो बहन ज़्यादा उसके निकट थी और पहले कई बार चर्चास कर रखी थी उसने परमात्मा की तो कर्मवती ये कहा करती कभी आसपास तेरे आपके गुरुजी आओं तो उसमें बताना है अगर ग्यान समझ में आगया तो मैं दिख सा लिए वैसे नहीं लिए तो उस बेहन ने अपना सत्संग करवा लिया और उसको अपनी सहली को आमन तरित किया अपनी आत्माओ परमात्मा का ग्याने ओर ग्यान सव ग्यान डी कभीर ग्यान सो ग्यान जैसे गोला तोब को करता चले मिदाने प्रमात्मा ने सिरिष्टी रतना सुनाई प्रमात्मा जहां भी नया सत्संग करते थे सबसे पहले सिरिष्टी रतना सुनाया करते थे और फिर मालक की वाणी में उनके सबद में ज्यादा का सकती आत्मा तुरंद खिज जाती थी सारा ज्ञान सुन्या दार्मी देखो पुन्यात्मा होती है न वो गणी अटबट निक्रया करती सारा पर्मान सामने और फिर अगरम-गरम तो धरम्वती उस भेहन का एकदम सीर गया शरीर जब सत्संग पर्मात्मा ने कर लिया दो गण्टे और बैठे के दस बीस भगत थे अपनी अपनी कैन लागे तब उस ने पर्मात्मा ने कहा वीटा दिखसा लेगी वो कहन लगी महाराज मेरी आत्मा तो मानना है मत दिखसा लिए आपकी मुझे ग्यान पूरन रुप से समझ मागया है कुछ तो उस बेहन ने कई बार सुना रहा था और फिर पर्मात्मा ने फिर उसको सही सुचारू कर दिया पर बगवान मेरा एकांट एक समस्या मेरे सामने है तो परमेश्वर कभीर जी ने कहा बोल बेटा क्या संका है वो बता मुझे कि यू कहा करें नू सुना हमेने के जोड़े मनाम लेना चाहिए मेरा पती गया हुआ परदेश में धन कमानी के लिए और वो आलेगा तब नाम लूँगी लेकिन मैं अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इस घर से बार कदम रखूंगी आपकी जौफड़ी इस सतानत है कि जे मेरी मर्चू ना हो जा आज मुझे आपके सत्संग से एक एक प उर्खों का पैदा किया हुआ है तुम एक दिन जनमे नहीं एक दिन मर्चू नहीं होगी आपके पती आपसे बड़े हूँ पहले जनम हुआ आपका बाद मह हुआ और दूसरी बात यह है कि अध्धातम मारग मैं पिर उसे ने कहा जी मैंने उनसे पूछा नहीं है राज तक मने कोई भी काम उनसे बगेर पूछे किया नहीं है और कहीं वो मुझ से नराज ना हो जा मैं पाप की भागन ना बन जाओं परमातमा ने कहा बेटा आतम के लाण के मारग में किसे पूछन जो सकता नहीं और सभी कामों में सला ले सकते हो सभी बातों में इसमें एक पल भी देर नहीं करनी चाहिए कोई पाप नहीं लगए अब वह अचा हुए नहीं हो ठीक संक गुरुजी के मुक्से दो सबस सुन्यों फाइनलस अची है अक महराज फिर दिख सादे तो अब उसने नाम ले लिया अब रोज यह मंतर आप देख रहें यह मंतर दिया करते दाता सब इसके पहले बीच बीच के पाँच अब हम हिंदुईन के उपर आरूढ थे यह हिंदुध लेकिन मंतर जाप करें थे यह मूल मंतर है इनके जैसे आपको बहुत बातायां है जैसे एक बैसा होता है या यह उत बैफे उसने वैसे कहें जाओ बैसा बैसा कती नी सुने और एक बारन्यों कर दिया हुर। वह नू देख़गा और उसकी तरफ दोड़न नो हो जागा। तो उसका एट्रेक्शन है विवस है उसके सबद से उखेच जाता है। तो ये वो मंतर है और संथ से लिए विना ये मंतर सुके जाब करने ते लाव नहीं हो। एक नियम है उस नियम के अनुसार ही आपने चलना पड़ेगा। तो ये मंतर दिये उसने वह तो गद गद होगी अक्सवा भगवान ही नता। यही तो हम देवता पूजा करते थे। परमात्मा ने कहा वेटीच अपूजा नहीं है। ये यहां के संरकसक हैं और मूल पूजा तो सथगूरू की है। अब परमात्मा ने उस समय ये तत्थ और سथ और सार नाम चुपार का रखना अचा कि इनके संसारिक काम सुर्ज हे रहेंगे इनको सुख होता रहेगा इनकी भगवान में आस्ता बनी रहेगी और इस मंतर से इनका जनम मुनस्का होता रहेगा इनका आपको यहां तक लाना था इस विचली पी डी ते ही धरम दास मेरी लाख दोहाई यह मूल ग्यान है और मूल म जब तक ये कलियुक 5505 वाला समय नहीं हाना था, तब तक इसको गुप्त रखना था, सभी मापरुसों से पर मातमा ने पर्तिग्या दिला दी थी, तो इस मंतर को पागवात गद गद होगी, खोब डिट का बजन करें, आत्मा बिलकुल खुस होगी, जो बूद प्रेत की बाद आए थी, थोड़ी वो सब के गर्म बढ़ रहे हैं ये, वो भाग भूगे, उलगी सी काया होगी, अब क्या हुआ, सेट जी आए, एक महिने के बाद में, अब वो दिमान बहुत थी, उसने सोचा, कि मेरे पती को, यदी को थर्ड परसन नो बतावागा, कि तेरी पतनी सत्संग में जाती है, और रात को जाती है, क्योंकि प्रमातमा अधिकतर रात को सत्संग करते थे, क्यों उसने सोचा, कि ये, कहीं इसके मन में मेरे परती, कोई दोस ना आचा, और हमारा घर नर्क बन जावाए, अब क्या हुआ, जिस दिन वो सेट वापस आया, उसी दिन सत्संग था वगवान का और किसी के आसपा से, तो उसने सोचा, कि अपने पती को मैं पहले बता जूं सारी कहानी, और ये ऐसा व्यक्ती है, अगर मेरी बात को यूं मान लेगा, तो फिर ये किसी की नी सुनेगा, तो जब वो खाना खाने लगया, खाना खिला रहा खराते समय, उसकी पत्नी नहीं कहा, जी मेरे से गलती बन गी, और मुझे अकसमा करोगे, माफ करना, उकन लगा कि मै मैं अपनी पत्नी पर विश्वास करता हूँ, मेरी पत्नी ऐसी गलती नहीं कर सकती, जो अकसम में ना हो, फिर भी बता, अक जी सच मुझ माफ कर जोगे, गुसत नहीं होगे, अक ना तू बता, मैंने जी आपके पुछे बिना, मैं ऐसे मेरी पड़ों से नाम ले रखा है, और उसके साथ में सत्संग में चली गई, और मातमा की वानी सुनी, मैंने मेरा दिल कर गया नाम ले ले लिए, और मैंने आप से पुछे भी ना दिख्या ले ली, तो वो बोला, बड़ी अच्छी बात, इसमें क्या पुछना था, या कोई बुरा काम किया तने, बगवान की बगती की, बहुत अच्छी बात है, उसका उलगा सा हर्दय हो गया, बड़ी दयाकरी दाता, यह तो पिलकुर सरलदेश ही मन गया, फिर उसने एक और पॉइंट सोचा कि एक बार इसको वो सत्संग सतल दिखा जूँ, जहां हम जाते और आते हैं, ताकि लोग इसको भरमित ना करने, तेरी पत्मी रात ने भी जाती है, तो यह आत्मी के चल्दी सी सेट नहीं होया करें, और उस दिन सत्संग भी था, तो उसने कहा जी, ऐसा है, गुरू जी का आज सत्संग है, वहाँ पर है, और मेरी साथ की सारी से लिचली की में आपके बोजन पानी में लगी, औ और देर होगी, और ना गई तक गुरू जी के दिन अराज हो चाहा, आप मेरे साथ चल पड़ो, तो वह कहने लगा, देखो, मैं ठका हुआ हूँ, दूर से आए हूँ, आप जाओ, और नो बहले, आप जाओं कैसे, रात का काम कोई साथ नहीं में रहे, तो वह कहने लगा, म आप यू करियो, पीछे सी बैठ जी ओ, नींद आ जाता सो जाए, यो गुरू जी कुछ ना कया करे, तो उसने सोचा चल पहर तक कोई बात नहीं, वह दोनों पती-पती नहीं आगे, अब बैठ की पाच्छे नहीं, वह बैठ का पीछे नहीं, बैठ की बैठ मतियों में, पर मातमान वाए, सिरिष्टी रचना फेर सुनाई, वह दो जाने से चोटने साने मारना, अब लाला जी न किसी नींद आवे थी, वह बैठ कलेजा फट गया, थर थर का पगात सारा, अर नोके सोके सुने, गयान कडिक कसूती तर है, अब सारा गयान सुना के सुन लिया जब तो उसने जा के कहा, माराज जी, बगत जी हाई है, और यूं के है, दिखसा मिल जागी, अखावेटा बुला, तब उसने, बोली कहा जा, नाम देंगे आपको, शेट जी जा कर वेठ के आपास में, परमातमा बोले देखो शेट जी, आप हो इन देवताओं के गणे पुजा एक दिन आनु पासी और वो अपरादी आत्मा फिर पड़ा काल की फासी, एक सो वर्स गुरु की अनुसार साद ना कर ली, सत्गुर की अनुसार, एक दिन भी आनु पास ना कर ली, ना किसी देवी देवता की पिछली सारा बठा बैठ जागा तरह, तो लाला जी बोला, कथा सुन रहा है कि खो बड़ी बड़ी जो गयाना आपने दिया इस पर थी पर नहीं, और मैं जो वसन करा करूं दाता और पक्का करता हूं, आप मेरे गुरु में आप का चेला, फिर कहा कि देख, मैं दानक अर तुन लाला जी कल ने तरी ब्रादरी वाले भी तुझे डिक जाएगी मुझे दिक्षादीों और परमात्मा मैं, नी कहा कि और अपासना नहीं करोंगे, पिर किसी देवी देवता कर्यान थे नुकसान हो जाँगा, लेकर naam पर परमात्मा का घ्क्ह कि पनाय करते थे, blah annah मिला करते थे, वह क्षोटो ले गया, जो विधिय बताई थ विद्धान वो शुरू करती है अपने फिर कुछ दिन के बाद वो कई दिन सत्संग शुने फिर व्यापार में जाना था तो सभी वो दूसरे वेपारी वी साच थे अब उसे ने क्या किया उस जाज के इंदर उसे अपना एक कक्स बना रहा था जिसमें सारे देवी देवताओं के फोटो थे और वहीं अपना गंटी बजाया करता, परका आर्ती करा करता, जैगनेश, जैगनेश, देवा, माता, थारी पारवती, ये सारी आर्ती करा करता, अब उसने क्या किया जाके, पहले सारी मूर्ती उठाई, और समुंदर में जाज थाए, समुंदर में जल परवा कर दी, और एक फोटो पर महात्मा कबीर जी का लगा लिए अब दूसरे जो थे वो लाला जी उन्हें देख्या रहा है दा मुदर ये देवी देवताओं के फोटो कहा गए तो उसने बतावे मैं ने दिख से लेली गुरु जी से और गुरु जी का जो सत्गुर की पूजा करते ने देवी द जावागा तो ने कहां किया है ये कबीर ये धानक जुलाहा इसकी कड़ फंटी मागया तो कहां बात तो मागया तो ने देवताओं छोड़ दिये राम करसंदे से बलवान बगवान छोड़ दिये देखना तेरा क्या होगा वो बोले भाई कुछ भी हो मेरे साथ आप अपनी करो अब उस दिन उसके बाद उसको कबीर करन लाए गये कियो आगया कबीर दामुदर करना छोड़ दिया जो बोलावे कुछ भी को थारीविजी पवीतर हो है वगवान का नाम लेन थे ठीक है मुझे मालूम है तुम किस विसे से कह रहे हो कोई बात है अब वो चले गए और सब आप अपना माल लाद के बच्चों समेथ जा रहे थे कुछ तो क्योंकि चतिन तिन टेर चार मेने वापस आया करते थे जब वापस आ रहे थे पूरा माल लाद के और बीच में जब आ लिए समुदर के एक बैंकर साइकलोन उठा तुफान समुदरी तुफान तुफान फुट उचा हो गए और इतनी 200 किलोमेटर पर ती गंटा की सफीड से चला करता है जाद दकाता है उन्हें सान भी ना पाओ उस वकीत पड़ा है और देख लिया उन नहीं क्योंकि छोटे मोटे तुफान कई बार ऐसी होते थी उनको पता था ऐसी सती थी बहुत बहुत होती है दिन का समय था उनको देख्या तुफान उठिया वारे स्याम का समय था बिल्कुल सुरियस्त होने वाला था अब इतना भेंकर तुफान उठा उनको तब हो गया काम बिगडिया और तो थोड़ी बहुत तुफान दूर था सबंदर में हलचर पहले श्रू होगी और अब सब घबरा रहे थे घीगी बंदगी बच्चे मरें सारी संपत्ती का नास होए था तो वह कहने लगे दामोदर आप क्यों ही अरज करते हैं अपने गुरूजी से कि मैं क्या करूँगा मेरा गुरूजी ते गरीब सा विक्ति है मेरे भगवान और आपके इसे ताकत वर अब अगवान जी ने पाड तक ठा लिये आप बच्चों गोड़ा में अबस जाओंगा आप कर लिए अपनी अरज जब उन्हों देख्या कोई जतने काम नहीं कर रहा उनमें एक वरद लाला जी था नो कहा अकर भाई का अगर सत्गुर का बगत अगड़ा हो से आप एक में अरज कर दो नहीं बहला तुम बैठ जाओ कर देबीच में फिर नहीं को मारा लेने सुन ली थी अक बैठा को नहीं जाता तू कर लिए अरजम बंद हो जाते तब परमात्मा खड़ा होकर दामोदर ने कहा था ही परमात्मा आपका ग्यान समझ माय गया और मैंने आपकी महिम बेध रहती होगी मुझ मेरा मैं आपकी मर्यादा ठीक नहीं कर पाया हुगा यह परमात्मा आपकी वेज़ती का कारण यह दास बनेका न्यू कैकोबे औहुंस हो गया आर्जड़ा से पकारिक है इस बात ने सोच गया diagonally macra दिया उसका दिया उसका कर दिया उसके ऐसे कर दिया में इतने समय में अंदेरा हो गया राज के 8-9 जा और तुफान ऐसे बैठ चांदनी रातरी थी ऐसे बैठ गया जैसे चाड़ा सा वहीं का वहीं नोग का नोग दरती हो और समुद्र के जल में जरासी भी हल चल नहीं अब उस दामुद्र को पाणी के छीटे-छेटे मार के मुँपे और समेल आए तब उन्होंने कहा के वहीं दामुद्र है और मुझे बढ़ी घनी गलती हुए हम ना आपके गुरुदेव की बेज़ती करी हम कते नीच पराणी हैं और उन्होंने संकलब करया था कि यदि आज जानबचगी मारे बगवान ते फेल हो लिए जै आज ही इस तुफान रुख गयार मारे आज चलाएंगे नाम लेंगे उस परमात्मा का तब दामुद्र ने दामुद्र को कंदेव बठा लिया उन लालाओं ने बोले बोलो दामुद्र की जै ने बोला नहीं दै बोलो जिसने यू काम करया है बोलो कबीर परमेश्वर जी की जैहो अब उद्र से परमात्मा उसी दिन रात्री में सत्संकर रहे थे साथ आठ बजे सी और सर्दियों का मोसम था अब कुछ भग्द सामने आसपास बैठी थे एकदम परमात्मा ने क्या किया ऐसे मूँ पाकर नुआत फेर कर ऐसे जड़का दिया आसपास के बैठे बगतां गचिटे लागे उन्होंने सोचा भई पशीने कैसे आगे सर्दी में गुरुजी आपके पशीने आगे तो पर वो बोले ना भाई पशीने को नहीं आए अक ओर क्या था ये पानी कहां से आ गया कि मेरे बगत का जाज डूब़े था दामोदर शेठ नहीं था भी नाम लेकर गया था खाँ ज जी हाँ जी उसका जाज डूब़े था भाई अब वो उसने बचा काया हूँ है अब वो भगत सोच रहे थे हैं अक भाई अब क्योंकि हम बगती अवस्य करते हैं लेकिन विश्वास दर्द नहीं होता अब परमात्मा कहते हैं कहा हो हरी नाम से जा मनमन विश्वास बिना व इश्वास के जो भक्ती करते हैं वो सफल नहीं होते हैं तो वो कच्चे से थे और मन में उनके न्यूँ थी ऐसे ही सबदगा रहे थे ग्यान सुना रहे थे पसी इन्या आगे होंगे हमारे सामने बैठे और वहां कैसे समूंदर में जाज बचाक आई हैं वो तो बात कही गया उनों ने उस दिन फिर सत्संग हो रहा था वो पहले अपने घर गया घर जाकर पता चला कि मेरी धरमपत्नी भी उड़े जारी सत्संग में गई हुई है और सारे वह सेथ नुबले पीछे घर जावांगे और सारे बच्चा न साथ ले रहे पहले अब प्रमात्मा का अब क्या हुआ अब उदर सत्संग चल रहा था वही भगत मेले जुले से आया करते अक्सेत्र में तो सारे वही बैठे और पीछे ते हैं क्या हुआ वो सारे के सारे जा गए बाहर खड़े हो कहने हो कि जैहो पबंदी छोड कबीर साहिब की जैहो बगवान कबीर साहिब की परमात्मा वो लिरबार कोन सोर कर है पता कर काईयो अब जो ही वह बहर गए भगत पता करने अंगन से बहार तो उन्हें देख्या, दामुद्दर को वो सब जाने थे, क्योंकि वो आते जाती थे सत्सक में, तो उन्हें आकर बताया जी, दामुद्दर सेठ आरे हैं, उसके साथ और कई लाला जी हैं, सेठ हैं, और आपका दर्सन करना चाहते हैं, बिला बलालो भाई, क्या बात होगी, वो सारे आगे, चरना मुद्दर पर नाम करें, यह बगवान आपने दया कर दी, हमारे जीवन रक्षा कर दी परमात्मा, हमसे बहुत बूल हुई, हमने बहुत गल्ती किया, आपके भगत को बहुत सताया, टॉर्चर किया, इसको माफ करो हम अपरादियों को, बगवान आप आपने हमारी ज्यान बचा दी, हमारा ज्जाज दूबता आपने बचा दी, परमात्मा बोले क्या कहरे हुआए, और परमात्मा चाहँ थे, जनका मन में संका थी, वो उनका भरम निवारन करने के लिए, बताओ सारी कानी क्या हुआ था, कि बगवान ऐसे ऐसे हो गया था, हम आपने सारे जनतर मंतर कर लिये थे, कोई रहत नहीं मिली, फिर आपके बगवत्या रद करी थी, इसने आपको फुकारा के मंतर पर डायू दाने, यो बेहुस हो गया आपको फुकार कर लिया, तो अब कहा बेटा, मैं ही वहाँ पहुँचा था, और आपकी रख्षा करी थी और आपका अब सो भागे है कि आपको इस संक्ट आपके लिए वरदान से दोगा, कि आपके समझ मागी रख यहां आगे, दिख सेले और अपना कल्याण कराओ, सभी ने नाम लिया, उनका कल्याण हुआ, बो सत्कुर्देव अरज करी डूब ता देखे जहाज, लाज मेरी रखियो ग्रीव न्यवाज समुदर से, पार लंगाने वाले, दन दन सत्गुरु सत कभीर भगत की, पीड मेट ने वाले सत्गुदरु सत्गुरु कर दो